आईश्या प्लांटिक में सभी कसान भाईयों का सुवागत है निम्बू के पोद्दे जो के अमरीसर में लगे हैं तो यह हमारे किसान भाई है हफ्ते में हर हफ्ते निम्बू तोड़ रहे हैं इसका पचास किलो के तरीब अभी सबा साल का यह प्लांट है आने वाले समय में यह डेली इससे फल तोड़ेंगे इतना ग्रोथ होगा आपको दिखाएंगे आप इने दिखाएंगे पूरा बाग गुम के देखिए किसान भाई हो तीन-चार सु इनका प्लांट लगा हुआ यहां पर यहां पर और आपको यह तोड़के भी दिखाएंगे तोड़के दिखाएंगे कितना साइज है इसका यह आप देख सकते हैं कि यह अब नम्डी में जाने के लिए तयार है और यह बिलकुल शकंजमी वाला निम्भू है यह बीज बिलकुल नाम आतरे थोड़ा है और यह निकी बल्ठ अच्छे रेट में जा रहा है पचतर अब करीब जा रहा यह निम्भू अभी तो आपको कोई प्रॉलम तो नहीं होती म अए और यह बड़ियान निम्भू alguma है कितने क्राम का निम्भू है भिए एक निम्भू जैसे अब निम्भू सर तोड़ते हो कितने दिन तक निकाल देता है कम से कम यह देखो एक हफ्ता तो निकली जाता है इसका बड़े अरान से कम से कम पिला होने में एक हफ्ता लग जाता है पकने में उसके बाद आप इसको मट्डी में सेल कर जाती है ठीक है और मैं बताना चाहूंगा सभी किसानबाईयों को कि इन्होंने पूरी और गैनिक तरह ना से इसकी खेती किए कोई एक्सटरा इनोंने केमिकल ने यूज किया जैसे कम्पनी ने गाइड किया वैसे इनोंने काम किया तो अच्छर जल्टी ने मिल रहा है हर हफते का ये अराम से 10,000 इंकमिन की चल रही है अभी सबा साल से ही जो कि आने वाले समय में दुगनी हो जाएगी हर अफते ये कम से कम 20-25,000 आराम से कमा लेंगे जितनी उने प्लांट्स लगाए है और जो ये निबू है इसमें खासियत यह है कि 10-15 दिन ये खराब नहीं हो अब ये बिक जाएगा और तैयार निम्बू है और जो किसान भाई है आके यहां देखना जाते हैं अमरी सर में देख सकते हैं इनकी मंतलिया आप एबरिज की इंकम लगा के चलिए तो अराम से अभी सबा साल का प्लांट है अराम से ये कमा रहे हैं कम से कम 60-70,000 जो कि आने आप पर द्रेफिक आदीजिए पंजाब में अमरे शर और मारा जो परड़ता है यह रिशूल पूरा कलर पेंट चाली खूब यहां पर आकर कोई भी बगीचा देख सकता है और हम मुझ से मिल सकता है और बहुत अच्छा बाग इसको देख सकता है और अपनी त्सलिए कर सक अच्छा बाग दिखाई है और मारे एक ब्रदर हैं वो इटली से हैं जो के फगवाडा में रहते हैं वो भी इंट्रस्टीट है कुछ भाई हमारे किसान को खेती कर रहे हैं कुछ करना चाहते हैं तो बिना सोचे समझे कर सकते हैं इसमें काफी इंकम अच्छी है और काफी बहुत है जो कम नहीं होता बडिया चला रहता है अच्छा प्लांट है और आपको दिखाते हैं यह देख सकते आप देखिए कैसे गुच्छों में लगा हुआ है अभी सिर्फ सबसाल के पोदे हुए है अगर कोई भी किसान बाई आकर देखना चाता है अमरे सर में तो आ सक में हैं और देखिए अभी यहां पे जहां तक दूर दूर तक सारा निम्बू ही नजर आ रहा है किसान बाई हो कोई भी आकर देखना चाता है मेरा किसान बाई तो आकर देख सकता है हमारे मेरट में भी लगे हैं पानीपत मश्रोली में भी लगे हुए हैं पोदे और करनाल में इंद्री में भी लगे हैं जो हमारे संजीव जी है और गुरमीज जी है कि अगर कसान भाई कोई भी आके देखना जाता है देखो कैसे सबसाल का पोदा है देखिए कैसे निम्बू लगा हुआ इसकी ग्रोथ होगी सबसाल के पोदेगी कम से कम देखिए मेरी हाइट सरद भाण हाइट देखिए हाइट मेरे पांच साड़े पांच पुट का अभी सबसाल का है बीच में कुछ काफी अच्री हाइट वाले हैं इसका नाम प्रम नहीं है कसान भाईयो इसकी ग्रोथ कम से कम साथ से आठ पुट जाती है और छे साथ पुट का गेरा बनाता है और शे साथ पुट का ही अब बढ़ता आउपर गी लिए अभी आपने सर कब तोड़ा यह निमू यह मैंने पिछले अफ्टे तोड़ा था अभी निम्बू हाँ जी तो अभी इसमें आप देख सकते हैं कि पुच्छों में निम्बू लगा हुआ है और इसमें मैंने कम से कम भी इस बगीचे से 50-60 किलो तोड़ा था और यहार अप्टे तोड़ रहा हूं चंडे के चंडे और क्या रेड गया था यह मेरा पचातर पे क्रीब गया था पचातर पे किलो केजी और आपने कितना 50 किलो इनों ने किसान भाईयों बेच दिया है जो अभी पोद्दे इनके हुए है सब साल के हुए हमारे कश्टमर है दरमसिख जी उन्हों ने भी 70-72 है यार का निम्बू डेर साल में बेच दिया था और इनों ने भी अबी होर निम्बू बड़ा अब अभी 17 किलों निम्बू प आपको सभी देखिए दूर दूर तक अभी तोड़ने वाला पड़ा हुआ अभी तोड़ेंगे भी और हो भी लग रहा है फूल भी पड़ रहा है बीच में से हमने इनको आज बोला कि आप थोड़ा सा होर बगीच्चा बड़ा होने दीजिए कि थोड़ी सी ग्रोथ हो जाए पोड़ोंगी उसके बाद आपने डेड़ साल के बाद प्रोपर लेना स्टार्ड कर देंगे कर दो और आगे भी अब गीच्चा हो जो हमारे आईश्या प्लांडी के दौरा लगा हुआ हुआ मां आपको दिखाता हूं कसान भाईयों आई यह जो हमरे सर में आईश्या प्ल यह जाता है अगर कोई किसान भाई आके देखना चाहता है तो आके पंजाम में निम्बू देख सकता है कि पंजाम में इन्होंने हमारे से तयर्बा के लिए 303 सो पोड़ा लिया था कि इन्होंने ये ट्रयल करना था कि कामजाब होता है जैनि इनका तःर बा काम जाब हुआ और आप आपे होर बढाने के लिए सोच रहे हैं हांजी अब आपने कितना पोदा लगा नहीं हाँ अभी मैं 300-400 पोदे और लेने के सोच रहा हूं ऑर कितना टाइम लग जएक होर लगाने के लिए अब देखो अभी तो थोड़ा इसमें से प्रॉफिट आयेगा अभी तो जन्वरी फरवरी तक किसान बाई उन्होंने होर पोदे हमारे से खरीदने हैं और इनके फादर साहब है वो दूसरी साइड है वो इस तेम किसी बास से नहीं आपाए इधर वो कह रहे थी कि हमने होर बगीच्चा लगाना है होर बनाना है इनकी और इदर ही खेती जमीन है जा इनकी जमीन इनकी जमीन है जहा इनके पोदे लगाने वो दूसरी साइड में धेकिए गुच्छों में निम्बू लगा हुआ है जिए स्वारीमिने तीस देन लगता है कि अब 추천 भुदिआ है नि-से को पहले मिने तीस देन खाया और आफो पहले भी तोड़ा एंबेंसे ब पहले भी कोड़ा कितने दिन पहले आपने तोड़ा निंबू ने से एक फ़गशान बईओ एक हफ्ता इन्होंने पहले निंबू तोड़ा और दोवारा फिर तयार हुआ है । देखिये फूल पड़ा पूल भी आ रहा है अभी नई फ्लावरि जहां से निबू तोड़ा यह अहां से फ्लावरिंग और इदर पकने भी आ रहा है देखिए किसान भाई अईश्या प्लाटिक में सभी किसान भाईयों का स्वागता है आईश्या प्लाटिक दोवारा सबसाल के पोदे जो हुए हैं अमरे सर में वो कामजाब है जब कोई किसान भाई आके देखना चाता है किसान भाईयों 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 किसान भाईयों